प्रदेश की ऑक्सीजन सप्लाई करने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश में होम कंट्रोल में ये जो है कंट्रोल रूम स्टार्ट किया गया है। इस कंट्रोल रूम में food and drug administration, transport department, medical department, medical educational department और गृह विभाग के और पुलिस के सभी वरिष्ठ लोग लगाए गए हैं और डेली पूरे 24 घंटे यहाँ ये कंट्रोल रूम स्थापित हुआ है। इस कंट्रोल रूम से ऑक्सीजन की व्यवस्था प्रत्येक जनपद को की जा रही है और जनपद स्तर से हॉस्पिटल्स को और रिफिलर्स को ऑक्सीजन की व्यवस्था सुनिश्चित की जा रही है। मुझे बताने में खुशी है कि कल माननीय मुख्यमंत्री जी के मार्गदर्शन में रिकॉर्ड ऑक्सीजन की सप्लाई उत्तर प्रदेश में हुई है। कभी भी पूर्व में इतनी ऑक्सीजन की सप्लाई जो कल हुई है नहीं हुई है। 321 मीट्रिक टन की supply food and drug administration यानी FSDA के माध्यम से सीधे हॉस्पिटल्स अथवा जो हमारे रिफिलर्स को हुई है। इसके साथ साथ हमारे प्रदेश के प्राइवेट और सरकारी हॉस्पिटल, प्राइवेट और सरकारी मेडिकल कॉलेजेस के लिए भी सीधे हॉस्पिटल के टैंक्स में oxygen, liquid oxygen provide for की गई है और लगभग 600 मीट्रिक टन तक जो है हम लोग ने ऑक्सीजन सप्लाई की है। भारत सरकार ने उत्तर प्रदेश को मैक्सिमम अलॉटमेंट दिया है ऑक्सीजन का, 850 से अधिक मीट्रिक टन का अलॉटमेंट दिया है। और आपको ये भी बताने में हमारी खुशी है कि प्रदेश में एक एक टैंकर की व्यवस्था ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के समन्वय से, गृह विभाग के समन्वय से, FSDA के समन्वय से हम लोगों ने जुटाया है ऑक्सीजन की सप्लाई के लिए। नाइट्रोजन और आर्गन जो गैस होती है उसको जो ट्रांसपोर्ट करते थे टैंकर्स, उनको भी कन्वर्ट किया है। और पहले 30 मात्र टैंकर इस ऑक्सीजन की सप्लाई में लगे थे, कल जो है 64 टैंकर FSDA में और 20 टैंकर सीधे अस्पतालों में, यानी 84 टैंकरों से हमारी व्यवस्था की जा रही है। फिर जो है हमारे टैंकर्स को टर्न अराउंड टाइम को बेहतर करने के लिए रेलवे का इस्तेमाल किया गया है। उत्तर प्रदेश पूरे देश में रेलवे के सहयोग से सर्वप्रथम जो है कोशिश, one of the first state था जो रेलवे का सहयोग जिन्होंने लिया। यहाँ lucknow और वाराणसी को अब 5 बार हम लोग ऑक्सीजन की ट्रेन चला चुके हैं, ऑक्सीजन एक्सप्रेस जिसको कहते हैं। हम बोकारो से जो है वहाँ के बोकारो स्टील प्लांट और वहाँ एक कंपनी है आइनॉक्स, उनके माध्यम से हम जो है ऑक्सीजन सप्लाई कर रहे हैं। रेलवे के माध्यम से जो टैंकर्स जा रहे हैं उनमें काफ़ी समय की बचत हो रही है और रेलवे की वजह से हमको इसमें सहयोग मिला है। हमने एयरफोर्स का भी सहारा दिया है। गाज़ियाबाद से 2 टैंकर हम लोग रांची भेजकर जमशेदपुर से टैंक्स जो है मंगा रहे हैं। कल जो है lucknow से भी 2 टैंकर जमशेदपुर, रांची के माध्यम से भेजे जाएंगे। तो एक तरफ जहां रोड से, दूसरी तरफ जहां रेलवे से, तीसरी तरफ जो है हम लोग बाई एयर भी टैंकर्स खाली भेजकर उनको हम आगे प्रदेश की व्यवस्था में जुटाएंगे। सभी टैंकर्स को जो है हम लोगों ने एक मॉनिटरिंग सिस्टम बनाया है, जो माननीय मुख्यमंत्री जी का मार्गदर्शन था। 24 घंटे में एक मॉनिटरिंग सिस्टम बनाया है, हाई टेक्नोलॉजी सिस्टम है। पूरे देश में ऑक्सीजन मॉनिटरिंग का इस तरह का ऑटोमेटिक सिस्टम जो है पहली बार किसी प्रदेश ने किया है। भारत सरकार ने भी इसकी काफ़ी तारीफ की है कि हमारा ये मॉनिटरिंग सिस्टम लागू किया गया है। हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि हमें भारत सरकार से 5 नए बड़े टैंकर्स भी उपलब्ध कल कराए गए हैं। लगभग 70 मीट्रिक टन के ये टैंकर्स जो है बंगाल में एयरफोर्स बेस पर अभी लैंड करा दिए गए हैं। इनके माध्यम से हम पुनः आगे टैंकर्स को ट्रेन पर रखकर जो है आगे की व्यवस्था सुनिश्चित करेंगे। ये भी एक इजाफा अगले 1 या 2 दिन में हो जाएगा। हम ये भी बताना चाहेंगे कि जहां भी टैंकर मूवमेंट प्रदेश में हो रहा है, पुलिस एस्कॉर्ट के साथ हो रहा है, जहां 1 मिनट भी किसी टैंकर को जाते समय खाली या लौटते टाइम भरा हुआ कहीं विलंब ना हो, जिससे कि प्रदेश के सभी जनपदों में ससमय ऑक्सीजन मिल जाए। ये जो व्यवस्था है ये पहली बार इस प्रकार की व्यवस्था की जा रही है। इसमें हर अधिकारी हर विभाग का जुटा हुआ है कि ऑक्सीजन की सप्लाई में कोई कठिनाई ना हो। साथ साथ मुख्यमंत्री जी ने ऑक्सीजन के जस्टिफाइड यूज़ के लिए ऑडिट की व्यवस्था का भी निर्देश दिया है। ऑडिट के लिए IIT Kanpur को, IIM lucknow को, IIT BHU को, हमारा जो गोरखपुर में विश्वविद्यालय है उसके टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस को, MNIT Prayagraj को, HBTU Kanpur को और साथ ही साथ AKTU जो हमारा है टेक्निकल यूनिवर्सिटी lucknow का, उनके सभी डायरेक्टर्स को शामिल करके एक वर्किंग ग्रुप बनाया है। हमारे गृह सचिव मिस्टर पोल्सन और प्रमुख सचिव मेडिकल एजुकेशन श्री आलोक कुमार जी इस पूरी व्यवस्था को देख रहे हैं और आज से ऑक्सीजन की जो है ऑडिट की व्यवस्था भी ऑनलाइन एक एप्लीकेशन बनाकर शुरू की जा रही है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि अगर हम देखें तो ये जो ऑक्सीजन मैपिंग की व्यवस्था है ये पूरे नक्शे में है। आज की तारीख में कहाँ कहाँ हमारे ऑक्सीजन के टैंकर चल रहे हैं। यदि ये ग्रीन है तो ये भर गए हैं, यदि ये ग्रे है तो ये खाली है। और ये देखिए आप, पूरा हम झारखंड, हम पूरा जो है वेस्ट बंगाल से हम लोग ऑक्सीजन लेके आ रहे हैं और साथ ही साथ दिल्ली की तरफ से भी जो है हम ऑक्सीजन लेकर आ रहे हैं।